आपका फिर से स्वागत है Mamta Mannu Teach पे। तो आज की वीडियो हमारी है शब्द शक्ति, उसकी परिभाषा, भेद एवं उदाहरण। हो सकता है एक वीडियो में ना पूरी हो पाए तो दो तीन वीडियो में तो ज़रूर हो जाएगी। और एक खुशखबरी आपको तो मतलब पहले से ही थी ये बातें, लेकिन अब एकदम कन्फर्म हो गया है कि आप कोई भी, आप ग्रेजुएशन कर रहे हो, पीजी कर रहे हो, कोई भी सब्जेक्ट ले रहे हो तीन, लेकिन एक हिंदी अनिवार्य हो गया। तो हिंदी हर पेपर में आता है, कोई भी पेपर देने जाएंगे दस ही नंबर का आएगा, आएगा ज़रूर। तो हिंदी पढ़ना बहुत इम्पोर्टेंट है, लगभग सबको जानना चाहिए। तो ये जो हम शब्द शक्ति के बारे में बात कर रहे हैं, ये लगभग टीजीटी, पीजीटी या छोटे-छोटे पेपरों में भी, टेट में भी आ जाता है। तो आइए हम शब्द शक्ति को देखते हैं। तो शब्द शक्ति पहले है क्या, हम इसे जानेंगे कि शब्द शक्ति है क्या। आप इतना जान लीजिए कि शब्द शक्ति जो है वो, वो चीज़ें हैं जो अर्थ को निर्धारित करती है। शब्द, शब्द का तब तक कोई महत्व नहीं रह जाता तब जब तक उसका कोई अर्थ ना हो। अर्थ को निर्धारित करने वाले ही शब्द शक्तियाँ कहलाती हैं और अर्थ को निर्धारित करने का तरीका जो होता है वही शब्द शक्ति के भेद हैं। कई प्रकार से शब्द शक्तियाँ जो है निर्धारित की जा सकती हैं। तो मैं आशा करती हूँ कि शब्द शक्ति का जो मतलब है, निचोड़ है, वो आप समझ पाए होंगे। यहाँ पे इसकी जो अभिप्राय है, ये शब्द शक्ति एक निर्धारित अर्थ नहीं है, नहीं रखता। शब्दों को अलग-अलग संदर्भों में जब प्रयोग किया जाता है तो उनके अलग-अलग अर्थ निकलते हैं। तो ये सब बोरिंग सा पढ़ना आपको बहुत अजीब सा लगेगा। जो मैं कहना चाहती हूँ क्लियर जो है ये यही है कि शब्द से अलग अर्थ जो ज्ञान कराए वही शब्द शक्ति होती है, है ना। तो अगर आप किसी भी चीज़ की परिभाषा, अभिप्राय समझ रहे हो तो अगर उसका जो मूल है वो अगर आप पढ़ लेते हो तो कुछ भी लिखने पढ़ने में आसानी हो जाती है। तो आप शब्द शक्ति का जो अभिप्राय है, परिभाषा, वो जान चुके हैं। तो आइए अब हम जानते हैं कि शब्द शक्तियों के भेद कौन-कौन से हैं। संस्कृत के आचार्य जो हैं वो मम्मट हैं, वो बहुत ही कहें तो प्रसिद्ध हैं, जिन्होंने काव्य प्रकाश के द्वितीय उल्लास में शब्दार्थ स्वरूप निर्णय के अंतर्गत तीन प्रकार के शब्द शक्ति व तीन प्रकार की शब्द शक्तियाँ मानी हैं। तीन प्रकार के शब्द व उनकी शक्तियाँ तीन प्रकार के उन्होंने माने हैं। तो आइए देख लेते हैं। शब्द अर्थ शब्द शक्ति, वाचक शब्द, वाचक शब्द है, इसका अर्थ वाच्य और शब्द शक्ति इसमें अभिधा है। अब ये क्या क्या है हम इसको आपको आगे वीडियो में बताएंगे कि कैसे कैसे निकलता, कैसे हम समझे शब्द में कि ये अभिधा है, ये लक्षणा है, ये व्यंजना है, है ना। आसान तरीके से बताएंगे, आप लोग भी समझ पाएंगे। ज़रूरी नहीं कि किताबी ज्ञान ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रखती हो। तो लक्षक, लक्ष्य या लक्षणा, इनके शब्द या अर्थ या शब्द शक्ति के नाम से ही आप समझ सकते हैं।
देख सकते हैं कि मतलब क्लियर हो जा रहा है, व्यंजक, व्यंग या व्यंजना, है ना। ये तीन मम्मट ने माना है। इनमें वाचक शब्द मुख्यार्थ का बोध होता है, इसलिए सबसे पहले उसे रखा गया है। लक्षण शब्द वाचक के ऊपर आश्रित रहता है। आप समझ पा रहे हैं यहाँ पे। अभिधा, लक्षणा, व्यंजना। अभिधा क्या है यहीं पे हम बता देते हैं आपको। जो सीधे सीधे मतलब जो बोला जा रहा है वही उसका अर्थ भी है, क्लियर उसका अर्थ यही है, तो समझ लीजिए कि वो अभिधा है। और लक्षणा क्या है, बोला तो जा रहा है वो, लेकिन उसे लक्ष्यार्थ करके किसी और माध्यम से, है ना, तो वो लक्षणा है। और व्यंजना, बोला जाए लेकिन अर्थ कुछ और ही निकले, है ना, व्यंग जिसे कहते हैं, हिंदी की देहाती भाषा में कहते हैं ना कि व्यंग मार रहे हैं, तो उसी को व्यंजना कहते हैं, है ना। तो व्यंजना शब्द शक्ति आती है। तो आइए हम आगे देखते हैं भाई। शब्द शक्ति के भेद, तीन भेद किए गए हैं, अभिधा, लक्षणा और व्यंजना। मैंने आपको बताया है कि अभिधा, लक्षणा और व्यंजना। तो अभिधा क्या है, लक्षणा क्या है, व्यंजना क्या है, आइए हम आगे जानते हैं। अभिधा शब्द शक्ति, अभिधा से तात्पर्य क्या है, मैंने आपको पहले ही बताया कि जैसा आप सुन रहे हो या पढ़ रहे हो, आपके दिमाग में जो वो उसका अर्थ आ रहा है सीधा सीधा, लोक प्रसिद्ध जो भी मतलब उस जो बोल रहे हैं, सुन रहे हैं, वो जो आपके दिमाग में अर्थ आ रहा है सीधा सीधा, वही वही जो अर्थ प्रकट कर रही वही है अभिधा शब्द शक्ति। जो वक्ता के द्वारा कहा जाए और श्रोता वही ज्यों का त्यों अर्थ ग्रहण कर ले, वही अभिधा है। अभिधा में कुछ ऐसा करना नहीं है। तो आपको मैं एक उदाहरण के माध्यम से बताती हूँ। यहाँ पे एक दोहा है जो कि सबके समझने की बस की बात नहीं है, क्योंकि जो दोहा समझ पा रहे हो हिंदी में, ज़रूरी नहीं जो हिंदी पढ़ रहे हैं सब दोहा या उसका अर्थ जानते ही हो। तो मैं हिंदी में मतलब सिंपल मैं आपको बताती हूँ। जैसे मैं मैंने कहा ना कि घोड़ा चर रहा है, है ना, तो सीधी सी बात है, घोड़ा चर रहा, मैंने कहा, आपने समझा कि घोड़ा चर रहा है, बस बात ख़त्म। इसमें कुछ भी तोड़ने और मरोड़ने की बात नहीं है। तो जो सीधे सीधे कहा जाए, सीधे सीधे समझा जाए, वही है अभिधा शक्ति, शब्द शक्ति, है ना। तो आइए अब हम देखते हैं अभिधा के कितने प्रकार हैं। अभिधा के कितने प्रकार हैं, तीन प्रकार हैं अभिधा शब्द शक्ति के, यौगिक शब्द, रूढ़ शब्द, योग रूढ़ शब्द।
अब यौगिक शब्द से क्या होगा, आप समझ पा रहे हो, यौगिक मिला हुआ। जिन शब्दों की व्युत्पत्ति होती है, दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर बने तो यौगिक शब्द। और रूढ़ शब्द जिन्हें खंडित नहीं किया जा सकता, जैसे जैसे घर मान लीजिए, अब घर को अलग कर कर देंगे तो कोई अर्थ नहीं आएगा। योग रूढ़, अब योग रूढ़ शब्द शक्ति जो शब्द या शब्दांशों के योग से बनी हुई रचना, ये सामान्य अर्थ को छोड़कर विशेष अर्थ बताते हैं, तो यो योग रूढ़ होंगे। उदाहरण देखिए, दैनिक जीवन में लोक व्यवहार हेतु प्रायः अभिधा शक्ति का ही प्रयोग किया जाता है। दैनिक जीवन में हम अभिधा शक्ति का ही प्रयोग करते हैं, जैसे मोहन पढ़ रहा है, गीता गा रही है, बकरी चल रही है। इसमें मुख्य अर्थ ही प्रधान है, कुछ भी ऐसा नहीं करना है कि मतलब कुछ अलग अर्थ निकल रहा है, है ना। तो आइए हम लक्षणा शब्द शक्ति की ओर चलते हैं। लक्षणा शब्द शक्ति क्या है भाई, आप कमेंट भी करिएगा वीडियो देखने के बाद, है ना। लक्षणा शब्द शक्ति आपको बता दें कि वो है जैसे जो बोला जा रहा है उसका अर्थ हम कुछ लक्ष्यार्थ से निकालते हैं। जैसे कि कोई भी गांव है, उसके जो बोला जा रहा है उससे हम वो प्रकट नहीं करेंगे। जैसे मानते हैं कि किसी भी नदी के किनारे, नदी के किनारे कोई किसी ने घर बनाया हुआ है, तो लोग कहते हैं अरे नदी में घर बनाए हैं, है ना। तो कहते हैं ना नदी में घर बनाए हैं, तो नदी में वाकई में क्या उसने नदी में घर बनाया है? नहीं, उसने नदी के किनारे घर बनाया है, ना कि नदी में। तो यहाँ पे लक्ष्यार्थ का बोध होता है, है ना, मुख्यार्थ का नहीं। लक्ष्यार्थ से हम अर्थ को प्रकट करते हैं तो वहाँ पे लक्षणा शब्द शक्ति होती है। जैसे बिहार जाग उठा, मतलब लोग, बिहार के लोग जग गए, ना कि बिहार जग उठा। तो यहाँ पे सामूहिकता का वैसे देखें तो हुआ कि बिहार जग उठा, मतलब बिहार जो एक प्रदेश है वो तो नहीं जगा, वहाँ के लोग जग उठे। यहाँ बिहार शब्द मुख्यार्थ है, बिहार एक राज्य है जो चेतनाहीन है, हम्म, वो तो नहीं जग सकता। मैंने कहा ना वहाँ के लोग जग गए हैं, ठीक है, बिहार के निवासी। तो जितना किताब में होता है ज़रूरी नहीं कि हम उतना पूरा का पूरा बाँचें, पूरा का पूरा रट डालें। रटने पे आप जोर देते हैं तो आपको एक बार थ्री इडियट्स मूवी ज़रूर देखनी चाहिए, क्योंकि उसमें क्या है, समझना चाहिए, किसी भी कॉन्सेप्ट को समझना चाहिए, ना कि मैं रट के ज्यों का त्यों कर देना चाहिए, है ना। अब मम्मट ने काव्य प्रकाश में लक्षणा शक्ति के तीन कारणों की आवश्यकता होती है। उन्होंने कहा कि इसके लिए तीन कारणों की मुख्यार्थ, लक्ष्यार्थ, रूढ़ी, प्रयोजनवर्ती लक्षण, इसके प्रकार भी आप कह सकते हैं। तो इसके दो भेद हैं। आपको पता है कि नहीं भेद और प्रकार में अंतर होते हैं? बताइएगा कमेंट करके क्या है, अगर नहीं पता है तो हमें बताइएगा कि हम इस पे वीडियो बनाएं, ठीक है। रूढ़ी, रूढ़ा लक्षणा, ये क्या है? जहाँ पर मुख्य अर्थ की अपेक्षा किसी रूढ़ परंपरा को आधार मानकर किसी वाक्य का अर्थ ज्ञात होता है, वहाँ रूढ़ी या रूढ़ा लक्षणा होती है। इसका मतलब समझे आप? उदाहरण देके हम आपको समझाते हैं। जैसे बिहार जाग उठा, मैंने एक उदाहरण पहले ही आपको दिया, उदा मतलब कि बिहार जग उठा। इस वाक्य में बिहार से तात्पर्य निवास करने वाले लोगों से है, ना कि बिहार से। वो तो निश्चेतन है, तो बिहार के लोग जग गए। यहाँ पे ये आप देखेंगे रूढ़ी, रूढ़ा लक्षणा, मुख्य अर्थ की अपेक्षा रूढ़ी परंपराओं को हम मानते हैं। तो बिहार जग उठा में बिहार के लोग जग उठे। बाजार में सन्नाटा है, यहाँ पर बाजार में सन्नाटा से तात्पर्य ये है कि बाजार में लोगों का आवागमन नहीं चल रहा है, चहल पहल नहीं है। प्रयोजनवर्ती लक्षणा, अब यहाँ पे मुख्य मुख्यार्थ में बाधा हो किंतु प्रयोजन अथवा कारण को महत्व दिया जाए। कोई भी शब्द है उसका जो मुख्य अर्थ है उसको निकालने में बाधा उत्पन्न हो रही है, लेकिन प्रयोजन को और कारण को महत्व दिया जाए। तो यहाँ पे प्रयोजनवर्ती लक्षणा है, यहाँ पे इसके नाम से ही क्लियर हो जा रहा है कि प्रयोजनवर्ती लक्षणा क्या है। तो सीधी सी बात है, तो मुख्य अर्थ नहीं निकल पा रहा, बाधा आ रही है, तो उसके महत्व को, उसके प्रयोजन या कारण को महत्व दिया जा रहा है। मुख्य अर्थ जो है वो गौड़ हो जाता है। तो उदाहरण देखिए, हाँ मैंने एक, एक उदाहरण मैंने आपको पहले ही बताया है ना। तो अच्छा एक बात ये है कि कुछ लोग मतलब ये हमें भी लगता है और लगता था भी, और कहीं मेरे अंदर ऐसा है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि जानते हैं कुछ लोगों को मैंने देखा आता रहेगा, लेकिन उनकी समझाने के जो तरीके होते हैं वो अच्छे नहीं होते। तो कहीं मैं कुछ यहाँ पे तो ऐसा नहीं कर रही हूँ, आप लोग कमेंट कीजिए ताकि मैं उसमें सुधार कर सकूँ, ठीक है। हाँ तो ये देखिए उदाहरण, गंगा में झोपड़ी है। गंगा में झोपड़ी नहीं, मैंने कहा ना उसने घर बनाया है, मगर गंगा में नहीं, गंगा के किनारे गंगा में झोपड़ी होना मतलब ये किसी का निवास करना ये संभव है क्या? तो अपने मुख्य अर्थ को कि गंगा के किनारे है, मुख्य अर्थ को त्याग करके, लेकिन उसके कारण को, उसके प्रयोजन को ये महत्व दिया गया है। शेर कब आया, महेश तो निरा गधा है। अरे वाह, वो गधा कोई इंसान गधा हो सकता है? नहीं, मतलब वो कमज़ोर है या फिर सीधा साधा जिसे कह सकते हो उसे इंसान गधा ही कह देते हैं। या तो फिर कहें अरे वो बहुत मेहनती जो है, बहुत मेहनत करता है, तो लोग क्या कहते हैं, अरे वो तो बैल है। क्या वाकई में वो बैल होता है? नहीं, उसे मुख्य अर्थ में बाधा कर दिया गया, मुख्य अर्थ निकल ही नहीं रहा। हम उसके प्रयोजन को, उसके कारण को, कारण क्या है कि वो बैलों जैसे मेहनत करता है। शेर कब आया? तो आप, मुझे लगता है कि अभिधा लक्षणा समझ गए और व्यंजना शब्द शक्ति, भाई ये तो मेरी फेवरेट शब्द शक्ति है, है ना। तो देखते हैं अब यहाँ पे क्या है, जब वाच्यार्थ काम करे और ना लक्ष्यार्थ, ना वाच्यार्थ मतलब ना अभिधा ना लक्षणा, है ना, ना लोक प्रसिद्ध अर्थ काम करे, वही अभिधा लक्षणा दोनों ही काम ना करें, तो वहाँ पे व्यंजना शब्द शक्ति का व्यंगार्थ लिया जाता है, है ना। मतलब दोनों ना करे, जो बोला जा रहा है वो भी नहीं है, इसका कोई अलग ही अर्थ है। इसके समझना इसको सबके बस की बात नहीं है भाई। तो वहाँ होती है व्यंजना शब्द शक्ति। व्यंजना शब्द शक्ति जो होती है ना, ये केवल संकेत मात्र देती है, जो समझदार है वो समझ लिया, नहीं समझ पाए तो भाई जाने दो, सबकी बस की बात होती नहीं। तो इसे आप कल्पना करके या फिर किसी भी माध्यम से निकाल सकते हैं। तो आइए हम उदाहरण देते हैं व्यंजना शब्द शक्ति की। अच्छा हाँ, इसके जो अभिप्राय हैं कैसे निकाल सकते हैं, इसको आप जानना चाहेंगे कि व्यंजना शब्द शक्ति हम निकाल कैसे सकते हैं। आइए जान लेते हैं। संयोग, वियोग, साहचर्य, विरोधिता, अर्थ, प्रकरण, लिंग, सामर्थ्य, अन्य शब्द की सन्निधि, औचित्य, देश, काल, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, ये सब जो है इनके माध्यम से हम निकाल सकते हैं। इसके भेद कौन-कौन से हैं आप ये जान लीजिए। शाब्दी व्यंजना, जहाँ पर शाब्दी व्यंजना मतलब अर्थ से ही मतलब है, जहाँ पर व्यंगार्थ अर्थ के आधार पर ना होकर शब्द के आधार पर हो, वहाँ शाब्दी व्यंजना होती है। शब्द के कारण अगर व्यंगार्थ होता है तो वहाँ पे शाब्दी व्यंजना होगा। जैसे पानी गए न उबरे मोती मानुष चून, पानी गए न उबरे मोती मानुष चून, यहाँ पानी के अनेक अर्थ हैं।
इस और इसका पर्यायवाची रखने पर व्यंजना समाप्त हो जाती है। अच्छा ये बताइए, पानी के यहाँ पे कई अर्थ हैं, यहाँ पे अलंकार, इसमें एक अलंकार आता है। आप लोग बताइएगा कि ये जो पानी गए न उबरे मोती मानुस चून, इसमें कौन सा अलंकार है? आप सभी लोग कमेंट करके हमें बताइएगा, ठीक है। आर्थी व्यंजना, अब यहाँ पे शब्द के माध्यम नहीं बल्कि अर्थ से व्यंजना प्रकट होती है, किसी शब्द विशेष पर आधारित नहीं होती, तो वहाँ आर्थी व्यंजना होती है। जैसे एक मन मोहत तो बस उजरियो मोही, ही में अनेक मन मोहन बसाओ। इसमें अर्थ के माध्यम से व्यंजना की गई है। किसका कथन है ये आप जरा अगर हिंदी पढ़ने वाले हैं और आपको पता है कि ये किसका कथन और किससे है, बहुत ही अच्छी रचना है, तो आप कमेंट करके हमें बताइएगा ज़रूर भाई। देखने के बाद कमेंट भी करना ज़रूरी होता है। तो एक मन मोहन तो बस के उजरियो मोही, ही में अनेक मन मन मोहन बसाओ ना। वाह, मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो मैं चाहती हूँ कि आप कमेंट करके बताएं कि किसने किससे कहा ये पंक्ति और किसने लिखा है, ठीक है। तो हिंदी व्याकरण में हमने आज जाना, क्या जाना? शब्द शक्तियाँ। शब्द शक्तियाँ एक बार रिकैप करते हैं। शब्द शक्ति से तात्पर्य क्या है? जो शब्द से अर्थ को निर्धारित करती है वही शब्द शक्ति होती है। ये कितने प्रकार की होती हैं? आचार्य मम्मट ने अपने काव्यादर्श में तीन शब्द, तीन वाच्य, तीन शब्द शक्तियाँ दी है, अभिधा, लक्षणा और व्यंजना। अभिधा क्या है, लक्षणा क्या है, व्यंजना क्या है, ये मैंने आपको बताया। अभिधा जैसे बोली जाए वैसे, जैसे बोली जाए, जैसे सुनी जाए, वैसे इसका अर्थ निकाला जाए तो समझना चाहिए कि अभिधा है। लक्षणा में क्या है? लक्षणा में क्या है? जो बोला जाए लेकिन उसके अर्थ को उसके लक्ष्यार्थ से निकाला जाए। मतलब मैंने उदाहरण दिया आपको कि गंगा किनारे अगर किसी का घर है या फिर नदी किनारे किसी का घर है, तो अगर कहा जाता है अरे वो तो गंगा में घर बनाया है या फिर नदी में घर, नदी में झोपड़ी है, ठीक है। और व्यंगार्थ में क्या होगा? व्यंजना शब्द, व्यंजना शब्द शक्ति में व्यंग के माध्यम से इसका अर्थ प्रकट किया जाता है। बोला कुछ और जाता है लेकिन इसका अर्थ कुछ और प्रकट किया जाता है, निकाला कुछ और जाता है। तो यहाँ पे एक दो कई उदाहरण हम आपको दे सकते हैं। जैसे एक बार आ, कृष्ण भगवान आते हैं और राधा अंदर रहती हैं तो कहते दरवाज़ा खोलो। एक ऐसे दोहा है तो उन्होंने कहा कि कौन? तो उन्होंने कहा घनश्याम। तो राधा कहते हैं कि घनश्याम अहो तो यहाँ कहो, कहीं और जा बरसो। मतलब कहीं और जाके बरसो, घनश्याम हो तो यहाँ क्यों हो? तो यहाँ पे मतलब वक्रोक्ति भी आप कह सकते हैं, है ना? तो अभिधा लक्षणा व्यंजना मैं आशा करती हूँ कि आप सभी को समझ में आया होगा। अगर वीडियो समझ में आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए कि क्या मेरे कंटेंट आपको पसंद आ रहे हैं, हिंदी में आप क्या पढ़ना चाहते हो मुझे कमेंट कीजिएगा। मैं आशा करूँगी, मैं कोशिश करूँगी कि मैं उस पर उस कंटेंट पे बनाऊँ वीडियो और अच्छे से अच्छे, तो हिंदी से, बस केवल हिंदी से, ठीक है। तो thank you, अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद और हम मिलते हैं फिर एक नए कंटेंट के साथ। व्याकरण में आप क्या पढ़ना चाहते हैं हमें ज़रूर कमेंट कीजिएगा।